Students, I am Shashikala Verma, your English teacher. So today in this video we are going to start the chapter 10. The chapter name is Little Things. This is the last chapter your English book. आपकी इंग्लिश बुक का यह लास्ट चैप्टर है स्टूडेंट्स। सो इस चैप्टर में एक छोटी सी पोएम है जो बहुत ही अच्छी है, बहुत अच्छी अच्छी बात बताई गई है। जैसे कि पोएम का जो हेडिंग है वह है little things. Little things means छोटी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें। यहाँ पर छोटी छोटी चीज़ों को लेकर ही बताया गया है, है ना। हमारी लाइफ में जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं उन छोटी छोटी चीज़ों का बहुत इम्पोर्टेंस होता है, है ना। वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है उन छोटी छोटी चीज़ों का, उन छोटे छोटे चीज़ों को करके, उन छोटे छोटे कामों को करके हम अपने आप को महान भी बना सकते हैं। तो ऐसी ही कुछ छोटी चीज़ें हैं, चलिए हम इस पोएम में देखते हैं। Little drops of water, little grains of sand, make the mighty ocean and the pleasant land. Little deeds of kindness, little words of love, make this earth of uh, earth a place like the heaven above. हमने एक ये पोएम पढ़ी, चलिए अब इसे एक्सप्लेन करती हूँ। Little drops of water and little grains of sand. इसमें पोएट कहता है कि पानी की जो छोटे छोटे ड्रॉप्स होते हैं, वाटर की जो छोटी छोटी बूंदें होती हैं, उन छोटे छोटे जो ड्रॉप्स होते हैं, उन छोटी छोटी बूंदों से एक बहुत बड़ा समुद्र बन जाता है। कैसे बड़ा समुद्र कैसे बनता है? आपके नदियों के पानी, नालों के पानी, है ना, ये बह करके वहाँ पर कहाँ समुद्र में मिल जाते हैं। और यह पानी जब बरसात होती है, है ना, हमारे वाटर का मेन सोर्स क्या है? रेन। और जब यह बरसात होती है तो वे छोटे छोटे ड्रॉप्स गिरते हैं, देखते हैं वह बाल्टी के बराबर या किसी टब के बराबर भरा हुआ पानी तो नहीं गिरता है। कैसे गिरता है? छोटी छोटी बूंदों के रूप में गिरता है और जिससे बहुत सारा पानी भर जाता है। इसीलिए पोएट इसमें कहते हैं कि जो लिटिल ड्रॉप्स ऑफ वाटर, ठीक है, पानी की छोटी छोटी बूंदों से एक महासागर बन जाता है। Little grains of sand make the mighty ocean and the pleasant land. ठीक है, पानी की जो छोटे छोटे ड्रॉप्स होता है उन ड्रॉप से एक बहुत बड़ा समुद्र बन जाता है। उसी तरह लिटिल ग्रेन्स ऑफ सैंड, तो सैंड के जो छोटे छोटे कण होते हैं, ग्रेन्स मीन्स तो अनाज होते हैं, दाने, है ना, मिट्टी के जो छोटे छोटे कण होते हैं वही कण मिल करके एक मिट्टी का रूप एक बहुत बड़े लैंड के रूप में निर्माण होता है, लैंड का रूप धारण कर लेता है। ठीक है, तो एक बहुत बड़ा लैंड बन जाता है, खेत बन जाता है।
And the pleasant land, ठीक है, तो वह एक बहुत ही सुंदर भूमि बन जाती है जिसमें हम बहुत सारी चीज़ें ग्रो कर सकते हैं, है ना। एक खेत बन जाता है उन छोटे छोटे कणों से, एक प्लेन भूमि मिल जाती है, प्लेन लैंड मिल जाता है जिसमें हम अपने घर बनाकर रह सकते हैं। तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों का कितना इम्पोर्टेंस है, जैसे कि इस पोएम में बताया गया है। Little deeds of kindness, little words of love, जैसे कि little deeds of kindness, little words of love make this earth a pleasure like the heaven above, है ना। हम अपने प्रेम की, अपनी दयालुता से एक छोटे छोटे कार्य करते हैं, जो छोटे छोटे अच्छे कार्य करके हम अच्छे प्रेम के शब्द बोल करके हम इस धरती को एक सुखद रूप बना सकते हैं। जिस तरह से स्वर्ग होता है उस तरह से हम इस धरती को भी मना बना सकते हैं, जिससे कि सुख शांति और सुंदरता बन जाती है, प्रिय धरती सुंदर सुंदरता फैल जाती है, है ना। और हम छोटे छोटे कार्य करके अपने छोटों को प्रेम दे करके, कोई यदि बूढ़ा व्यक्ति है, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि एक बूढ़ा व्यक्ति है जिसमें एक बच्चा जो है उन्हें रोड क्रॉस करा रहा है। नेक्स्ट पिक्चर में आप देख रहे हैं एक गर्ल है जो कि बर्ड्स को अनाज दे रही है, दाने दाने डाल रही है। तो ये छोटे छोटे कार्य हो, काम होते हैं जिसको हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, बट यही छोटे छोटे काम करके हम एक बहुत बड़ा महानता का काम कर सकते हैं, जिससे ये हम छोटे छोटे कार्य करेंगे जिससे हमारे धरती पर जिस तरह से स्वर्ग में सुख शांति का वातावरण छाया रहता है उस तरह से हमारे धरती पर भी हो जाएगा। अब यहाँ पर पोएट का कुछ एप्रिसिएशन है। इस पोएम में टीचर इस लेसन में हमारे जीवन में जो मोरल टीचर्स है, जो चीज़ें हैं उसे हमें कैसे करना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। मिनट को थिंग्स हैव ग्रेट इम्पोर्टेंस, जो कि इसका बहुत इम्पोर्टेंट है, एक एक मिनट का बहुत इम्पोर्टेंट है। We should not have only high aims, ये ज़रूरी नहीं कि हमारे पास बड़े बड़े ओहदे हों, बड़ी बड़ी बातें हों, तो ज़रूरी नहीं है कि हम बड़ी बड़ी चीज़ों करके ही, बड़े बड़े ओहदों को ही करके ही हम कर सकते हैं। But we should remember that by doing little things, हैं तो आप याद कीजिए कि हम छोटी छोटी चीज़ों को करके हम काम कर सकते हैं। We can not attend further higher aims, हैं कोई ज़रूरी नहीं है कि हम बड़े बड़े कामों को ही करके हम बड़ा अच्छा कार्य कर सकते हैं। कुछ हमारी लाइफ में जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनका बहुत इम्पोर्टेंस होता है।
नेक्स्ट है आपकी एक्सरसाइज एमसीक्यू है। तो फर्स्ट है आपका the meaning of minute is. एक मिनट का मतलब है very large, very small, very powerful, all of this. Meaning of minute, minute का मतलब है बहुत ही छोटा, वेरी स्मॉल, तो इसका ऑप्शन भी होगा वेरी स्मॉल, ठीक है। तो वेरी स्मॉल मीन्स बहुत, जैसे कि इस पोएम में बताया गया है कि बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें, ओके, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होती हैं। सेकेंड है the mighty ocean is made of, है ना, माइटी ओशन को हम आ, कैसे बना सकते हैं? The grains of sand, the drops of water, the rivers, the ponds, है ना। तो mighty ocean is made of drops of water, है ना, पानी की छोटी छोटी बिंदु से क्या बनता है, एक बहुत बड़ा ओशन बन जाता है। Now next exercise is complete the following sentences. यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं जो कि आपकी पोएम से लिया गया है, उस पोएम को कंप्लीट करना है। Little deeds of kindness make our life full of pleasure. Second है little drops of water make a mighty ocean. Dash में क्या आएगा? A mighty ocean. Third है little words of dash make this earth a dash. तो little words of love make this earth a heaven. Heaven means होता है स्वर्ग, okay. Dash make a pleasant land. Little grains of sand make a pleasant land. Next है आपका question answer. Question number one है is there any importance of minute things in this world. क्या इस संसार में छोटी छोटी चीज़ों का महत्व है? Answer is minute things are very important in our lives because they only make big things. हमारे लाइफ में इन छोटी छोटी चीज़ों का बहुत ही इम्पोर्टेंस है क्योंकि वे ही बड़ी चीज़ों का निर्माण करती हैं, मतलब बड़ी चीज़ें बनाती हैं। क्वेश्चन सेकंड है what do the drops of water make, है ना, ड्रॉप्स की जो छोटी छोटी बूंदें हैं उनसे क्या बनता है? Answer is the drops of water make a big ocean. पानी की छोटी छोटी बूंदों से एक बहुत बड़ा ओशन बन जाता है। क्वेश्चन थ्री है how is the land made pleasant. जो लैंड होता है मीन्स जो खेती की ज़मीन होती है वह किस प्रकार से प्लीजेंट मीन्स सुंदर, है ना, प्लेजेंट मीन्स खुशहाल, सुंदरता, है ना। तो हमारी धरती पे कैसे सुंदरता छाती है? Answer is the land is made pleasant by little grains of sands. तो हमारी जो अर्थ है, हमारा ये जो लैंड है वह क्या है, अपने जीवन को आनंद, सॉरी, मिट्टी के छोटे छोटे कण से एक सुंदर लैंड बनाती है। Question number four, how can you make your life joyful? आपकी लाइफ में आपके जीवन कैसा खुशहाल बन सकता है, कैसे? Answer, we can make our life joyful by doing little acts of love and kindness. हमें अपने लाइफ में जो हमने अपने लाइफ को खुशहाल बनाने के लिए हमें दो मीठे शब्द और बोलना चाहिए, जिससे कि हमारा लाइफ क्या है, आनंदित रह सकती, खुशहाल रह सकती है। क्वेश्चन फाइव है, what is the earth compared to in the poem? इस पोयम में इस पोयम में अर्थ की कंपेयर किससे की जाती है? इस पोयम में जो अर्थ है ना, मतलब लैंड की कंपैरिजन किसका किया, किसका कंपेयर किया जाता है? In this poem the earth is compare to heaven, है ना। इस पोयम में अर्थ की तुलना जो है वह स्वर्ग से की जाती है। लास्ट क्वेश्चन है, what lesson do you learn from this poem? आपने इस लेसन में, इस पोयम में क्या आ, क्या सीख मिली, इस पोयम से आपको क्या सीखा आपने? आंसर है, the poem teaches us that even little things have great importance. Our little acts of kindness can do a lot of good to others. ठीक है, तो इस पोयम से हमें यह सीख मिलती है कि यह छोटी छोटी चीज़ों को हम करके, हम छोटी छोटी चीज़ों को करके, जैसे भलाई, छो, छोटे छोटे कार्य करके, दूसरों को भलाई करके हम अपने जीवन में बहुत खुशियाँ ला सकते हैं और अच्छा कार्य करते हैं। ओके, नेक्स्ट है exercise fifth, learn the opposites of the following words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं जिनके अपोजिट वर्ड्स दिए हुए हैं, इन्हें आपको लर्न करना है। नेक्स्ट नीचे आपका ब्लैंक्स है, उन्हें भी आपको फिल करना है। जैसे प्लीजेंट का होगा opposite unpleasant, little, big, kind, cruel, pleasure, sorrow, long, short. Other side है love, hate, heaven, hell, new, old, above, below. Next नीचे आप now give the opposites of the following words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिसे आपको अपोजिट वर्ड्स में अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं, बट मैं राइट करके दे रही हूँ, आप भी लिख लीजिएगा। Tidy, untidy, pack, unpack, agree, disagree, well, unwell, obey, disobey, quiet, noise. Okay, next exercise में जो कि इन्हें अरेंज करना है, ये वर्ड्स रॉन्ग लिखे उन्हें इसे करेक्ट फॉर्म में लिखना। फर्स्ट है ocean, O C E A N, ocean. Second है pleasant, P L E S A N T, pleasant. Third है above, A B O V E, above. Fourth है heaven, H E A V E N, heaven. Fifth है mighty, M I G H T Y, mighty. Next exercise है complete these sentences by adding S. यहाँ पर आपको ऐड एस करना है, एपोस्ट्रॉफी एस लगाना है और इन सेंटेंस को क्या करना है, कंप्लीट करना है। To the words in colour, जो वर्ड्स क्या हैं, कलरफुल वर्ड्स हैं, जो ब्लू कलर से लिखे हुए हैं। One has been done for you, अब आपको यहाँ पर करना है। For example, the elephant has a strong trunk, the elephant's trunk is strong. Elephant के पास स्ट्रॉन्ग ट्रंक होता है, एलिफेंट के पास इस, इस एलिफेंट का एक स्ट्रॉन्ग ट्रंक है। तो इसे हम एक आ, उसका आ, क्या उसका एक सेंटेंस बनाएंगे। The elephants हैज़ को हटा करके हम क्या करेंगे, the elephant's trunk is strong. Elephant का ट्रंक क्या है, स्ट्रॉन्ग है, मीन्स मजबूत है। एलिफेंट का ट्रंक किसका बोलते हैं, उसके सूंड को। सेकेंड है the old man has white hair, the old man's hair are white. Old man के वाइट क्या है, हेयर है, सॉरी वाइट, हेयर वाइट है। थर्ड है आपका the girl has a new book, तो गर्ल के पास एक न्यू बुक है, तो गर्ल्स की एक न्यू बुक है, ठीक है। दी गर्ल्स, गर्ल हैज़ को हटा करके हम क्या करेंगे, दी गर्ल्स एपोस्ट्रोफी एस लगाएं, the girls book is new, girl की बुक न्यू है। The lion has sharp teeth, lion के पास शार्प टीथ होते हैं, तो हम इसको नेक्स्ट अलग आ, बोलेंगे कि लॉयन के टीथ क्या हैं, शार्प हैं, तो कैसे बोलेंगे, the lion's teeth are sharp. Okay, next exercise में जो स्किल प्रैक्टिस है, जैसे कि आपको इसके प्रीवियस वीडियो में भी, इसके जो पहले चैप्टर था उस चैप्टर में भी, प्रीवियस चैप्टर में भी हम बताए थे कि यदि कोई कुछ वर्क करता है तो उसके लिए हम क्या-क्या कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जैसे well done, that's great, keep it up, congratulations, very good, wonderful. तो चलिए हम यहाँ पर सेंटेंस रीड करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें क्या बोलना है यहाँ पर पता हो जाए, चल जाएगा।
Your friend was selected for the race, आपका फ्रेंड जो है रेस के लिए सिलेक्ट हो गया है तो आप उसे क्या बोलेंगे? Well done. Your brother sang a beautiful song, आपके ब्रदर ने एक ब्यूटीफुल सॉन्ग गाया तो क्या बोलेंगे? वंडरफुल। थर्ड है your cushion won the first prize in the quiz contest, sorry cousin, आपके कज़न ने क्विज कॉन्टेस्ट में फर्स्ट प्राइज़ जीता है तो हम उसे क्या बोलेंगे? कॉन्ग्रेचुलेशन। लास्ट एक्सरसाइज है, आपको कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, आपको इसमें सेंटेंस बनाना है। फर्स्ट है प्लेजर, तो आपका सेंटेंस है everyone wants pleasure in life. Second है kind, we should do kind deeds. Okay. Third है little, little things to have great value. Love, fourth है love, we should love all. Last है heaven, if we do noble deeds and love all we can make our earth heaven. So students this chapter is complete. Okay, आपका कोर्स भी कंप्लीट हो गया है, सेकेंड सेमेस्टर की बुक भी कंप्लीट हो गई है। देन आपको ये जो पोएम है इसे लर्न करना है एंड उसके साथ इसके सारे एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर्स आपको अपनी, कॉपी में क्वेश्चन आंसर्स एंड, बुक में सारी एक्सरसाइज फिल करना। Okay students, thank you.